देश भर में जारी Coronavirus का प्रकोप थमने का नाम नहीं ले रहा है। दिन प्रतिदिन Coronavirus संक्रमित मरीजों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है। शायद यही कारण रहा कि देश भर में Lockdown को 2 सप्ताह के लिए आगे बढ़ाना पड़ा और देश को Lockdown पार्ट 3 का रुख करना पड़ा। दूसरी ओर इस Lockdown में सरकार के साथ साथ कई सामाजिक एवं धार्मिक संस्थाएं गरीब और मजदूर तबके के लोगों की मदद के लिए सामने आई है। अब जबकि Lockdown पार्ट 3 लागू हो गया है तो ये सिलसिला बदस्तूर जारी है। इन्हीं में से एक है Delhi के मॉडल टाउन स्थित गुरुद्वारा श्री नानक प्याऊ। जी हाँ, वैसे तो यहाँ साल के 365 दिन 24 घंटे आम जन के लिए लंगर चलता रहता है। ऐसे में जब देश भर में Lockdown है तो यहाँ के सेवादारों द्वारा उन लोगों के लिए भी भोजन की व्यवस्था की जा रही है जो इस Lockdown के कारण अपने और अपने परिवार के लिए 2 वक्त की रोटी का बंदोबस्त नहीं कर पा रहे हैं। गुरुद्वारा श्री नानक प्याऊ द्वारा भोजन की व्यवस्था हर वर्ग और समुदाय के लिए किया जा रहा है।
जिस दिन से Lockdown हुआ है उसी दिन से हमारी सेवा चल रही है, जो आज तक चलती आ रही है। और दिनों दिन लंगर इसका बढ़ के हम लोगों को दे रहे हैं। जहाँ से हम इनको पैक करके देते हैं, ये आगे अपने अपने इलाकों में ज़्यादा गरीब है वहाँ वहाँ लोग उनके बांटते हैं।
अगर हम बोले तो लगभग पर डे कितने लोगों का यहाँ से मतलब जाता होगा भोजन?
पर डे यहाँ से कम से कम भी तो 10-12 हज़ार आदमी का लंगर जाता है। और बाबा जी के
10-12 हजार, 10,000, 12, 10-12 हजार लोगों तक जाता है एक टाइम।
हाँ 10-12 हज़ार एक टाइम जाता है।
गुरुद्वारा श्री नानक प्याऊ की प्रबंधन कमेटी के अनुसार यहाँ रोजाना 25 से 30 हजार लोगों का खाना बनाया जाता है, जो Delhi के अलग अलग हिस्से में भेजा जाता है और वहाँ से जरूरतमंद लोगों को खाना वितरित किया जाता है। प्रबंधन कमेटी ने बताया कि वह डायरेक्ट लोगों को खाना नहीं बांटते, हालांकि अगर वहां कोई व्यक्ति भूखा आता है तो उसको भी खाना जरूर खिलाया जाता है। प्रबंधन कमेटी के लोगों ने बताया कि गुरुद्वारा श्री नानक प्याऊ से प्रशासनिक विभाग, सामाजिक संस्थाएं खाना ले जाकर उसे आगे मजदूर तबके के लोगों को बांटती है, ताकि देश भर में Lockdown होने पर भी हर व्यक्ति तक खाना पहुंचे। आपको बता दें कि आधुनिक सुविधाओं से लैस गुरुद्वारा श्री नानक प्याऊ में दिन भर लंगर बनाने के लिए लोग मौजूद रहते हैं। इसके अलावा यहाँ सोशल डिस्टेंसिंग के साथ साथ साफ सफाई का भी खास ध्यान रखा जाता है। साथ ही कोरोना से जंग के लिए समय समय पर सैनिटाइजेशन किया जाता है, ताकि किसी भी सूरत में Coronavirus को हराया जा सके।
गुरुद्वारा नानक प्याऊ साहिब से सुबह हमारी मशीन सुबह 5 बजे के करीब चलती है, रात के 9 बजे तक। उसमें as per requirement SDM Rohini, SDM अपने Kajhawla, deputy commissioner, all India medical और DCP MLA साहिब हमारे गुरुद्वारा हैं और हमारे मजनू टीला साहब के लोग जो 500 Lockdown में हैं, वहाँ पर हम पूरे बस अड्डा, भजनपुरा और पूरी Delhi के अंदर जहाँ भी रिक्वायर्ड कड़कड़डूमा कोर्ट से भी हमारे पास लोग आते हैं, जो ज्ञानी बॉर्डर के ऊपर लोग फंसे हुए उनको भी देते हैं। अलीपुर से आते हैं लोग जो बॉर्डर के ऊपर लंगर जाता है वहाँ भी जाता है, और अंधा मुगल में जाता है। जहाँ पर भी police व्यवस्था हमारी
मतलब जहाँ लगता है ज़रूरत है उस हर जगह वहाँ पहुँचाने का काम किया जाता है।
हर जगह हम वहाँ पर लंगर भेजते हैं। गुरु नानक साहब की कृपा से 24 घंटे 24 आवर्स हमारी आदमी हमारी सेवादार तैयार पे तैयार रहते हैं। किसी
ऐसे में अब जरूरत है कि इस तरह की जो भी सामाजिक एवं धार्मिक संस्थाएं राष्ट्रीय महामारी के बीच लोगों की परेशानी को देखते हुए उनकी मदद के लिए आगे आ रही है, वह वाकई में सराहनीय है और ऐसे में इन संस्थाओं की जितनी प्रशंसा की जाए वो कम है। Delhi से अपने सहयोगी परमजीत सिंह और अनुज झा के साथ अजीत कुमार की रिपोर्ट, Hamwatan TV.